पाथी भावों पर होगा ये माननी राश्पती और माननी प्रथम महिला के लिए अपने गिल जर्पद में आगमान। यहां दिवनों का प्यार प्रत्मेता और नजाने कितने पर जीवित हो चुके होगे। और पूरे उत्तर प्रदेश की और से स्वाधत करते हैं। माननी राश्पती महदरेगा, माननी उपनुख्यमंत्री, माननी शी केशा पुसाद मौरी जी से हम अनुरोद करें। कि हम सब की ओर से माननी या प्रथम महिला, माननी या शीमती सभिता प्रविन जी को पुष्पुबच्च भीट कर उनका भी स्वाधत करें। नारी शक्ति और कहा चाता है हर सफल गर्ती के पीछे एक मनिला होती है। उन्हें भी नमान अंका भी अभिनांदर। मैं आज 15 सितंबर 2017 को स्वप्षिता ही सेवा महाभियान के सुभारम के अवसर पर यह सपत लेता हूं की सार्वजनिक स्वप्षता है तू मैं अपने आवास विद्याले स्वास्त केंद्र बस इस्टैंड जला से तथा अन्न सार्वजनिक स्थलों को स्वप्ष करूंगा और स्वप्ष रखूंगा अपने गाव एवं नगर को खुले में सोच मुक्त ग्राम बनाने है तो मैं स्वयम का सोचाले निर्माण करूंगा तथा ऐसे लोग जो स्वयम से सोचाले निर्माण में असच्छम हों उनकी सहायता करूंगा खाने के पूर्गुआ सोच के बार अपने हाथों को साबुन से धौंगा तथा स्वक्ष ब्योभार का पालन करूंगा परियाबरन को स्वक्ष लठने है तो गाउं के पूरे कच्छे का सफन निस्तारन करूंगा दन्वार माननी ये राश्पती बहुत से अमिरों के कि अपने आश्रीर वजनों से हमें अनुगरीद करें देश के एक बहुत ही महातुपूर मिशन स्वक्षिता ही सेवा अभ्यान से जुड़े इस समारों में प्रहुप लोग से उपस थित उत्तर प्रदेश के राजपाल स्री राम नायक जी उत्तर प्रदेश के मुख मंत्री स्री योगी आधितनाज जी केंद्र में पेजल और स्वक्षता मंत्री सु स्री कुमा भारती जी कुमुक मंत्री स्री केश्व प्रशाद मौर जी यहां से लोग सभा के ये सश्वी सांसर डक्टर मुर्ली मनोवर जोसी जी सांसर स्री देविन सिंगोले जी उत्तर पुदेश के माननी मंत्री स्री तस्रती समाहना जी राज मंत्री स्री गुपेंद्र चौदरी जी गडमान अतित्यों देवी और सर्जोनों कि आज मैं अपने घर में आया कुछ परफ़रा रही है कि घर का जो विक्ती आता है तो घर वाले का स्वागत किया जाता है लेकिन इस स्वागत में मैं मान के चलता हूँ कि आप जो मेरा स्वागत कर रहे है रामनात कोबित का नहीं है बलकि इस देश के राश्पती का स्वागत और आप सब्तों भी लगता है कि शायद रामनात कोबित मेरे बीच के थे मेरे इसी जिले के थे वो आज वहले राश्पति भवज में बेटे होंगे राश्पति के उप्पे लेकिन मैं भी इनसे काम नहीं हूँ अर्थात कहीं ने कहीं एक भावनात को जोड़ा हूँ आज हम सबने देखा अपने बीच में अभियान के तहट करनाटक, मेगालाय, मदव प्रदेश, कता कानपुर, सियाय स्वक्षता में उतकर्ष्ट कार करने वाले स्वहिप सेवी और जिनका मैं विशेश लूप से नाम लेना चाहता हूँ, सुलव इंटरनेशनल के संस्तापक स्रीविंदेश वरी पाठकर जी शायद हम लोग वो पर्दमस्री पुरस्तित है, हम लोग उनके कादियों से कब पर्चित हो गई है अगरों होने विश्व को एक संस्तापक है, सुलव स्वचाल, वो पूरे देश में सम्माने था, एक अमारे बीच में भाद्र महिला आईती, नैनालाल कि द्वईजी, जो इंडिया सैनिटेशन को इलेशन की सस्कापत है मैं इस सब का अभिनना करता हूँ अपनी ओर से उत्तर फिदेश की सरकार की ओर से और बिसेश का एक बच्ची आपने देखा होगा वो अपने कान धूकी बच्ची मुनीशा दोवेदी वो जब NCC के कैड़िट की यूनिफार में थी मुझे भी रहा नहीं गया कि इस बच्ची से मैं जरूर मेरू उसको मैंने अपने पास बुलाया और जो जो मैं कह सकता हूँ कि शायद उत्तर प्रदेश का आगे चल करके कोई रास्पती बनेगा प्रास्पती का मुझे पता नहीं है लेकिन जिसकी मैं कलपना करता हूँ रास्ट निर्माता की रास्ट निर्माता रास्पती से भी बड़ा होता है उत्तर रास्पती से भी बड़ा होता है प्रधानमंती से भी बड़ा होता है आप सब लोग जो यहां बैठे हैं या पूरा देश का हर नागरिक जो है वो राश्रा निर्माता है और उस बच्ची में आपार सब आमना है और मैं चाहूंगा उस बच्ची को मेरी बहुत-बहुत शुब खामना है और आशियर बार बच्ची मुझे मिलेगी कभी राश्पत का पद्वार समालने के बाद यह मेरी पहली कानपुर यात्रा है आप सब लोग जानते हैं मेरा यह जन्मेस्तान है मेरी शिच्चा दीक्चा यहीं से हुई बीनेजडी काले से, डियेवी काले से, यहां की यादे मेरे मन में रची बसी है, कानपुर दिहात के छोटे से गाउं से अपनी जीवन यात्रा शुरू की, आज मैं जहां तक पहुं सका है, उसके पीछे आप सभी की शुक कामना हैं, और कानपुर की घंती वा मा गंगा की आपकात है, मुझे कानपुर के गोरोशाली इतिहास का एक अध्या है, हमेशा पर रड़ा देता रहा है, और वो है इस इलागे की सड़कों, गंगों और गाउन है, बस आजादी के दौरान, आजादी संगर्स के दौरान, 1857 की आजादी की पहले लराई के दौरान, नाना स आज हमारा देश ठीक उसी प्रकार से, एक दूसरी लड़ाई लड़ा, अस्वक्षता के खिलाव, गंगी के लड़ा, एक लड़ाई लड़ाई, और इसको, इसका जो बीड़ा उठाया है, वो इस देश के यसस्वी प्रधान मंत्री जी, और आज हम सब लोग इस अभ्यान की सुरुआत कर रहे हैं, इस गाउं, विस्वरी गंगाउं के लोगों ने जिस जिम्बेदारी के साथ अपने गाउं को पुले में सोच से मुक्त बनाया है, उसे देखते हुए मुझे पूरा विस्वार से हमारा देश अवसी ही सुख्षता पर भी से प्राप रहे हैं, मैं चाहता हूं कि इस गाउं से सीख लेकर इस इलाके के सभी लोग सफाई कर जोड़ दें तथा गंगा नदी को भी साफ करने में अपना योग दालते हैं, आज हम सबने एक सपत ली है, को सार्वजानिक स्वख्षता, विक्तिगर्द स्वख्षता और परिया वरण की स्वख् हूं कि आज के वे कारकम का विक्रोव सीधे दूर दर्शन दौरा लाइट टेली कास्ट हो रहा है, पूरे देश के, मेरा कारकम नहीं है, कारकम बैटे हुए लोगों को टीवी नहीं दिखा रहा है, आप सब को भी देश के सामने की कान फुके इसकरी गाउं में जो कारकम च हम सको मिलकर के करना है, स्वक्सता आप केवन सपाई कर्मियों और सरकारी विभागों की जिम्मेदारी नहीं है, और ना ही केवन उनकी जिम्मेदारी को समझना चाहिए, यह जिम्मेदारी हम सब की है, यह बात लगबग सोग साथ पहरे मादमा गांधी ने खुच सपाई कर करते हुए कार हा कि जब तक हम सब अपने हाथ में जारू और बार्टी नहीं उठाएंगे तब तक आप अपने गाउं और सहर को साफ नहीं कर पाएंगे। यह सर्ण 2014 की गांदी जैंती के दिन से चल रहे स्वक्ष भारत मिसंद के सभी लक्षों को प्राप्त करना राश्प्ता महाथमा गांदी के तुपि सची स्रतांजरी होती है। केवल लक्षों को प्राप्त नहीं करना है, बल्कि यह सुनिस्षित करना है कि स्वख्षता की सुविधाओं का इस्ताई रूप से इस्तेमाल होता है और स्वख्षता की जड़े मजबूत होते हैं। मैं इस पर बहुत कुछ आक्रे में पेश करना चाहता हूं लेकिन दो तीन बाते जिरूर आपसे साधा करना चाहता हूं कि गंदगी जो है किसी भी समाज के लिए अभी साथ मर्मूत्र से जो वीमानियां होती हैं उनके कारां होने वाला आर्थिक नुक्साम एक सर्वे आया है जिसमें कहा गया है कि हमारे जो देश की जीदीपी है उसका 6.4 के बड़ाबर आथा गया है अभी तारिया इसके बज़रे हैं जो दूर्गर्शन उनको भी दिखा पिर है और जो तारिया नहीं कह जा रहा है उनको भी दिखाया जा आपने सुंक रहे हैं इन वीमारियों से आर्थिक रूप से कमजोर रोगों को अधिक परेशानी होती, उनकी कमाने की छमता कम हो जाती है, और कहा जा सकता है कि सुच्षता के लिए काम करना सही मानों में मानोता की सेवा है। पुद्धी के विकास का असर परता है, भारी संख्या में बच्चे डायरिया के कारण बहुत का सिखाव होते हैं। पीने के पानी को स्वास्त के लिए हानिकारण बनाने का सबसे बड़ा कारण मानों के से पैदा होने वाले संख्रमन हैं। एक बात में और जोड़ना चाहता है। हम सब लोग जिस ग्रावीर बाताबर में रहते हैं। जो लोग हमारी जब बहु बेटी आप बले में सौच में जाती हैं। थोड़ी दूर जाती हैं, गाउं से बाहर जाती हैं। और कभी देखा होगा जिए घर में बड़े बुजूर होते हैं। वो जब तक बहु बेटी सौच करके घर वापस नहीं आती है। तक तक हमारे घर के बड़े मांसिक तलाव नहीं है। जब वो आ जाती हैं तो उनको सत्वुस्टी होती है। और एक सर्वे आया है जिसमें कहा गया है कि देश में इसी गंधिकी के कारण सारे 6 करों लोग मांसिक बीमारी से त्रस्त है। मांसिक बीमारी एक ऐसी बीमारी होती है जो कभी किसी को बताती नहीं है। कि मेरी बीमारी का आपके शरीर पर कितना दुर्स प्रुभाव पर रहा है। ये उस प्रकार की मांसिक बीमारी है। स्वक्ष भारत मिसंद्वारा सक्षता को एक सामुविक मुद्दा बनाया गया है। गाउं से लेकर केट सरकार तक हर स्थर्पर समाज के हर तक्षे की भागिदारी तैकी गई है। महिलाओं के अनेक स्वयम सहता समू सक्री है। यहां उपस्तित साथ वेविल समू के प्रतिदियों की सक्रीता इस मिशन में व्यापक्स भागिदारी का हुदाहर है। सिविल सोसाइटी, साइन नेवलों, इंटर फेथ ग्रूप, एन्सीसी, एन्स जैसे, युवास अंगर्णों, पंचायती राज संस्ताओं और कादमोरेट सेक्टर की नरतर भागिदारी से इस अभियान को तता स्वक्ष भारत मिशन को विशेश उर्जा प्राप्त होगी। लेकिन आम जन्ता, अरभात आप सब लोग जो यहां बैठे हुए हैं, उनके बिना ये मिसन पूरा नहीं हो सकता। स्वक्षता के लिए सजियों पुरानी आदतों को हमें बदलना है, इस समाज की सोच में बदलाव का अभियान है। ये उस निर्दैता को रोकने का वियान है, जिसके दवाओ में हमारी माताएं, पहने बेटियां भुले सोच में सोच के लिए मजबूर की जाती है। और उनके सम्मान और सुलक्षा की अंदेखी की जाती है। कई ऐसे उदारण सामने आये, आज हमने एक छोटा सा नातक भी देखा थी, उससे भी हमें बहुत कुछ प्रेड़ना मिली। कई ऐसे उदारण आये हैं, सामने आये हैं, जब हमारी बच्चियों ने अपने भूने वाले सस्वारों में सोचार रहना होने के कारण साधी से इंकार करते हैं। ऐसे नव युवतियां हम सब के लिए प्रेड़ना सुरूत हैं, इन क्रामतिकानी कदमों के लिए मैं उनका अभिनान्दर करता। और मुझे रखता है कि अपने इस कारणफुन नगर और देहात और ये चेत्र हैं, इससे भी हमारी बच्चियां और ये बात पिसेश रूप से मैं मनीशा दुवीदी के लिए कह रहा हूं, कि वह बच्ची अगर इनके लिए आगे बढ़कर के आएगा, तो हम समकी उसको ब नहीं, सही माइने में वो बहुत अच्छा है, ये सच है, और कभी-कभी लोगों को लगता है कि अपताब बच्चे इतना बड़ा देश का इसकार को करोम मुप्या लेता होगा भार सरकार से, प्रदेश सरकारों से, नहीं, वो मुफ्त में ये काम कर रहा है, और देखा आप आपने कितने उसके कार्क्रम आ रहे हैं, दर्वाजा बंद, तो बीमारी बंद, और इसके साथ और भी, ये काम कौन कर सकता है, एक रास्ट निर्माता के साथ, आप सको मैं उसी से नहीं में रखता हूँ, अभी मैं देख रहा हूँ, इस पांडाल के बाहर, जिन लोगों को और साथ यहां कर पहुंचने का मौगा नहीं मिलाओगा, वो बाहर खर्ण हुए है, मैं उसको इस गेट से देख रहा हूँ, तपकी धूप में पसीना पाह लए हैं, लेकिन इस अभ्यान उनकी भागेदारी है, वो सुनने के लिए आए है, कि आफिर आज का अभ्यान कौन स इसा ऐसा वियान है, नया वियान, जिसको जातर के हम सुने, वो भी उनकी भूमका है, जितनी आपकी भूमका है, उससे उनकी भूमका काम नहीं है, वो भी इस महावियान और इस राश्ट के निरमाता है, वो इसी पद पर एक केवल इस तर का पर हो सकता है, डिगली का पर हो कि पूरा देश रास्ट निर्माता है, रास्ट निर्माता है, रास्ट निर्माता है, रास्ट निर्माता है, और रास्ट निर्माता है, केवल हमें, केवल और केवल हमें रास्ट निर्मात के बोध की जरूयत है, यह भी बोध होगा कि मैं रास्टे हिद्वे काम कर रहा हूँ सोचाले मुक्त इस अभियान में जोड़ रहा हूँ अपने यहां सोचाले बनाया है यह कोई अपने घर की तरक्षी नहीं है प्रदेश की तरक्षी नहीं है यह रास्टे निर्मार का एक बहुत बड़ा संकल्प है बहुत बड़ा काम है वे तो शायद इसकी हम करपाना नहीं कर सकते हैं कि शायद विदेशों में क्या होता है मैं अपने देश की बात जहूँ सिख्य में कैसा राज दूसरे राज्यों में प्रतिसक किसी ने पचास-पतिसक सोचालय भूंत होगे ओपन खुले में लेकिन बहुत सारे तेजी से बढ़ रहे है और मुझे उमीद है उत्तर प्रदेश पीछे नहीं रहेगा लेकिन पीछे क्यों नहीं रहेगा उसमें आपकी ताकत की जरूरत है आपकी दूर्जा की जरूरत है आपकी भागीदारी की जरूरत है और मैं इसलिए सब को मैं कहने चाहता हूँ कि हम सब को मत दाता तो है बोट डालते हैं को भी कभी सरकार बनाने के लिए कभी विधायर चुनने के लिए तो उस स्वार्थ से भी ये बड़ा महान यक्ष है, देश का भाग बदलने वादा या लिहान है, किसी शायद कलपना अभी हम इतनी नहीं कर सकते हैं, इतनी हमारे आगे वाने वाली कुछिया करेंगे, इसलिए हम सब को मिल करके, इस कादम को आगे वढ़ाना है, राश्मिन मुझे बीच में आया, आपको जितनी खुशी है, मेरे यहाँ आने पर आप से ज्यादा मुझे भी खुशी है, पत की मर्यादाएं हैं, मैं वैसा कहता हूं कि उत्तर प्रडेश कान पर मेरा जनपद है, ग्रह जनपद है, पूरा उत्तर प्रडेश मेरे लिए गरह राज्य ह मात्र राज है, ठीक है, मैं पूरे देश का राजपती हूँ, सब को देखना है, पेरे लिए सब बराबर है, लेकिन जहां की मिक्टी में पला परा हूँ, जहां से सब कुछ सीखते सीखते यहां तक पहुचा हूँ, उनसे तो हमेशा कुछ नकुछ लगाओ तो ज्यादा मैं आप सब को अभी हुंदर करते हुए, नमस्कार करता हूँ, जैए